आप सभी का स्वागत है आज जतिन प्रशाज जी हमारे बीच में हैं आप उत्तर प्रदेश से आते हैं और भारते जन्ता पार्टी की नीती हमारे मान्य प्रधान मंत्री जी नरेंद मोदी जी के नेतरतों से प्रभावीतों के भारते जन्ता पार्टी के परिवार में शामिल हो रहे हैं हम आपका स्वागत करते हैं जतिन प्रशाजी जैसा कि आप सब लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश के बड़े कद्दावर नेता हैं आप पूर में केंद्रिय मंत्री रहे हैं कांग्रेस संगठन में कई विविन पदों में आपने कारे किया है आपके पिता जी स्वर्गिया जितन प्रशाजी उत्तर प्रदेश के बहुत बड़े नेता रहे हैं हम आपका स्वागत करते हैं भारदे जंदा पार्टी वे और मैं आधर्णिया यूज गोइल जी जो आज हमारे मद्द्य है उनसे बहुत आगरे करता हूं कि वे शिरी जतिन प्रशाज जी को पार्टी की सज़स्ता दिलाएं और पार्टी की सज़स्ता की एक बूस्ट अब मिलेगा और खास वर पर कॉंग्रेस के लिए बहुत बड़ा जटका है एक जो पर्ट जाते हैं रस्मित वर पर और जो बेज़ेपी का जो बुके देखे आपका स्वागत करें जिए बुके देखा स्वागत करते हुए इस तक्बाल करते हुए इस अफसर पर मैं केद्रिय मंत्री आदनी प्यूज गोईल जी से आगरे करूँगा कि जतिन प्रसाद जी का शब्दों के माध्यम से स्वागत करें आदनी प्यूज गोईल जी धन्यवाद अनिल जी मान्या जितिन प्रसाद जी में बहुती छोटी आयू से उत्तर प्रदेश की सेवा में अपना पूरा जीवन जोग दिया मुझे अभी भी याद है शायद इनकी उम्र शायद सिर्फ 27 वर्ष की थी जब अकासात में एकड़म सडनली उनके पुझे पिताजी के दिहांत हुआ और ये मुंबई में तब काम करा करते थे बहुत अच्छी पद पर थे दून स्कूल से पढ़ाई की शीराम कॉलिज से दिली के विख्यात कॉलिज से पढ़ने के बाद MBA करने के बाद अपने काम में लगे थे जब बहुत छोटी उमर में उनको परिवार को ये धका पड़ा लेकिन छोटी आयू में भी उन्होंने जिस प्रकार से पूरे उत्तर प्रदेश में दौरा किया उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलों में जाके अपनी प्रतिभा से अपने काम से लोगों का दिल जीता दो बार पार्लिमेंट में अच्छी मतों से जीते पहली बार शाजापूर से 2004 में और जिस मेकार से उन्होंने पूरे उत्तर प्रदेश की रादनीती में एक बहुत प्रमुक भूमी का वर्षो वर्षो तक निभाई वो हम सब देखा करते थे इनके पिता जी का भी बहुत बड़ा योगदान था वर्षो वर्षो तक कॉंग्रेस में और कॉंग्रेस पार्टी हो कॉंग्रेस की सरकारे हो उसमें बिना कोई पद के उन्होंने जिस पकार से सेवा करीती देश की वो हम सब भली बाती याद करते हैं केंद्रेस सरकार में भी मेरे मित्र जितेन जी अलग-अलग विभागों को देख चुके है मिनिस्टर के नाते काफी बड़ा अनुभाव है उनका चाहे वो इसपात मंत्राले हो चाहे पेट्रोलियम और नैचुरल गैस हो चाहे वो सडक परिवाहन हो या एजुकेशन मिनिस्ट्री चारों में उन्होंने अपनी छाप छोड़ी थी मुझे तो एक परस्तल अनुभाव भी है मैं याद करता हूँ कि जब यह में पहले कॉंग्रेस की सरकार थी तब इन्होंने बहुत प्रहत्न करके उत्तर प्रदेश में अपने शेत्र में एक मीटर गेज से ब्रॉड गेज लाइन कर्वर्जन स्विक्रित तो करा पाई लेकिन उसको गती नहीं दिलवा पाए थे कि वो जल से जल खतम हो जल से जल वो पूरा हो काम मोदी जी की सरकार 2014 में आए तब यह सांसद नहीं रहे लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता की सुविधाए सुद्रे उत्तर प्रदेश में एपने शेत्र में काम चालू रहे उसके लिए लगातार पीछे पढ़े रहे और रेल मंत्रा लएके पीछे ऐसा पढ़े रहे कि उन्होंने उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करवाया मोधी सरकार आने के बाद तो एक प्रकार से ऐसे युवा नेता जमीन से जुड़े हुए नेता लोकप्रियों नेता और जिनकी प्रातमिकता समाथ सेवा रही हो जिनको देश के प्रती प्रेम हो ऐसे एक बहुत ही कद्दावर नीता जैसे आनिल जी ने कहा उत्तर प्रदेश की रादनीती में जिनका बहुत बड़ी भूमी का आगे मैं देख पा रहा हूँ ऐसे शी जितन प्रसाद जी हम सब को आज हमारी पार्टी के साथ प्रदान मंत्री नरेंद्र मुदी जी के नित्यत्व के साथ शी जेपी नड़ा जी के अध्यक्षता में भारतिय जनता पार्टी में जूड रहे हैं मैं इनका तहे दिल से स्वागत करता हूँ और मुझे विश्वास है कि इनके आग्मन से पार्टी को भी बल मिलेगा और जितन प्रसाद जी को देश सेवा समाज सेवा के लिए एक अच्छा मौका बिलेगा जितन जी आप भी कुछ कहना चाहें बहुत बहुत धन्यवाद आदर्णिया प्यूश गोईल जी आपने जो मेरे बारे में जो बक्तर प्रक्षा अनिल बनुली जी आपका भी धन्यवाद सर्व प्रथम तो मैं आज के इस दिन भारतिय जंता पाठी के राश्ट्र अध्यक्ष स्विजेपी नडड़ा जी देश के यशास्वी प्रधान मंत्री आदर्णिया नरेंद मोदी जी, देश के कर्म्योगी ग्रह मंत्री आदर्निया मिछा जी और समस्त भारतिय जन्ता पार्टी नेत्रत का मैं धन्यवाद अर्पित करता हूँ कि उन्होंने आज भारतिय जन्ता पार्टी परिवार में मुझे सदस्ता और सम्मान दिया है और ये मेरे जीवन, राजनेतिक जीवन का एक नया अध्याय शुरू हो रहा है जैसे कि आप जानते हैं, मेरा कॉंग्रेस पार्टी से तीन पीडियों का साथ रहा है तो ये महतपूर्ण निर्ने जो मैंने लिया है, बहुत विचार, मंधन और सोच के बाद मैं इस फैसले पे पहुँचा हूँ और सवाल ये नहीं है आज कि मैं किस दल को छोड़के आ रहा हूँ, मगर सवाल ये है कि किस दल में जा रहा हूँ और क्यों जा रहा हूँ ये मैंने पिछले कुछ वर्षों से आट-दस सालों से महसूस किया है अपने अनुभव में राजनितिक जीवन में, लोगों से मिलके भ्रमन करके देश भर में, कि अगर आज कोई इस देश में असली माने में कोई राजनितिक दल है, जो संस्थागत, इंस्सिटूशनल दल वो भरती जंता पाटी है, बाकी दल तो ब्यक्ति विशेश और शेत्र के हो गए, मगर राश्ट्रे दल के नाम पे अगर आज भारत में कोई दल है, तो भरती जंता पाटी है, और जिस चुनौतियाँ और परस्तितियों से हमारा देश और विदेश में भी, हमारी सीमाओं पे भी जो चुनौतियों का सामना कर रहा है उसके लिए अगर आज देश हित में कोई दल और कोई नेता सबसे उप्युक्त और मजबूती के साथ खड़ा है देश हित में तो भारते जिंतापाटी और प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जी है ये जो दशक है ये भी मैंने एक बक्तव सुना था प्रधान मंत्री जी का निर्णायक होगा भारत के लिए आने वाली पीडियों के लिए भारत बिश्ट पढ़ल पे क्या भूमेका निभाएगा वो यहाँ सरकार ते करेगी और नित्रत ते करेगा और प्रधान मंत्री जी राद दिन भारत की सेवा में निसारत लगे वे हैं हम देखते आए हैं हमने चुनोतियों का सामना भी किया है जंता ने हमें दरकिनार भी किया है तो हम जानते हैं कि उनके प्रती देश की भावना क्या है प् वो जो नए भारत का निर्मान कर रहे हैं, उसमें मुझे भी एक सदस्ता जो आज मैंने घ्रहन किये भारत जनता पाटी की, एक योगदान छोटा सा करने का भारत के प्रती, भारत की जनता की आने वाले पीडियों के प्रती करने का अफसर मिलेगा, ये मैंने विचार करके इस निर्ने पे पहुँचा हूँ कल्यानकाडी योजना है तो प्रधान मंत्री जी ने की है जो गाउं गाउं हम देखते हैं चाहे विदुतिकरण हो शोचाले हो गैस योजना हो तमाम उन गरीबों का ध्यान रखा है और उन लोगों का ध्यान रखा है जो असली में जरूरत मंद है और दूसरा कारण ये भी है कि जिस दल में मैं था मुझे ये महसूस होने लगा कि हम लोग राजनीत में हैं और राजनीत एक माध्यम है दल भी माध्यम है अगर आप अपने लोगों के हितों की रक्षा नहीं कर सकते उनके लिए काम नहीं आ सकते तो आपका राजनीत और दल से में रहने में क्या हो चित है तो यही मेरे मन में और चाहे वो देशित हो चाहे वो प्रदेश हो चाहे वो जिला हो अगर आप अपने लोगों के उपयोग नहीं आ सकते उनके कि सहायता के लिए आप मौजूद नहीं हो सकते और आपके इस लायक नहीं है कि आप अपनी जनता के हितों की रक्षा कर पाएं तो वो मुझे महसूस होने लगा कि मैं वो कॉंग्रस पार्टी में नहीं कर पा रहा हूं भारत जनता पार्टी वो माध्यम बनेगा वो सशक संग इतना मजबूत नेत्रित्व जो आज देश को जरुवत है मैं इस वक्त जादा बोलना नहीं चाहता मेरा काम बोलेगा मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सभी मेरे उन कॉंग्रेजनों का जिनका मुझे आशरवाद मिला और साथियों का इतने वर्स तक मगर अब मैं समर्प पास और सब का साथ जो देश है एक भारत और श्रेश भारत का वो लेके एक कार्यकर्टा के रूप में मैं काम करूंगा बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी लोग धन्यवाद